मैं Kapil kant Sharma एक बार पुनः आपके अपने YouTube channel success with Kapil पर बहुत स्वागत करता हूं। यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा 49,568 का रिजल्ट का इंतजार भाई बढ़ता ही जा रहा है और अब तो इन अखबारों पर से भी उठने लगा है विश्वास, क्योंकि ये क्या है भाई कि टाइम पे टाइम बढ़ाते जा रहे हैं, कभी कुछ बताते हैं कभी कुछ बताते हैं, लेकिन जो भी खबर आती है हम आपको उस खबर को पहुंचाने का प्रयास करते हैं। जैसे आज के अखबार में आई है, अमर उजाला का ये अखबार है। अब अमर उजाला और हिंदुस्तान दो ही खबर दे रहे हैं इस टाइप की, और ये लगातार जो है टाइम को आगे बढ़ाते जा रहे हैं। अब इन्होंने लिखा है 2 से 3 दिन लगेंगे सिपाही भर्ती परीक्षा के नतीजे आने में। और यहाँ पे क्या लिखा है, जोनल टीमों के न पहुँचने से हुआ विलंब। तो जोनल टीम नहीं पहुँच पाई, इस कारण से विलंब हो रहा है आपका। पुलिस विभाग में सिपाही के 49,568 पदों पर भर्ती के लिए हुई परीक्षा के नतीजे घोषित होने में अभी 2-3 दिन और लग सकते हैं। पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने हालांकि नतीजे तैयार कर लिए हैं, 10 दिन से यही बात सुनते आ रहे हैं हम, पर जोनल टीमों के न पहुंचने या विलंब से न पहुंचने से इसे घोषित करने में विलंब हो गया है। और परीक्षा के नतीजे आने के बाद सफल अभ्यर्थियों के दस्तावेजों का परीक्षण, शारीरिक परीक्षण और शारीरिक दक्षता परीक्षण होगी। यह कवायद प्रदेश के सभी 8 जोन में होगी। हर जोन में इस आयोजन के लिए अलग से टीम गठित होगी। भर्ती बोर्ड भर्ती के अफसरों के अनुसार जोनल टीमों को इसके लिए बोर्ड मुख्यालय बुलाया गया था, पर इन टीमों के बोर्ड मुख्यालय न पहुंचने की वजह से नतीजों को घोषित नहीं किया गया। बोर्ड ने इसके लिए सभी जोनल के अपर पुलिस महानिदेशकों को टीम को भेजने के लिए कहा है। इसके फौरन बाद नतीजे जारी कर दिए जाएंगे और इस प्रक्रिया में 2 से 3 दिन लगना संभव है। देखिए, इन्होंने बताया अभी 2 से 3 दिन, लेकिन निश्चित रूप से 2 से 3 दिन में आ जाएगा नहीं आ जाएगा भैया ये तो सही पता है भर्ती बोर्ड को ही। लेकिन जैसे ही कोई सूचना मिलती है हम एक बार फिर से आपको सूचित करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।